हे बच्चों, तो कैसे हो आप लोग? तो बच्चों आज हम लोग MOTION IN A PLANE का पार्ट टू देखेंगे, ठीक है। कि कहाँ से स्टार्ट होगा, that is topic number 4.4 से देखेंगे। तो बच्चों चलिए शुरू करते हैं। बच्चों टॉपिक जो 4.4 है वो आपका है addition and subtraction of vectors. इसका मतलब क्या है कि कोई जो कोई भी दो वेक्टर रहेगा उसका एडिशन देखेंगे या उसका सब्ट्रैक्शन देखेंगे। दो या दो से ज़्यादा वेक्टर भी हो सकते हैं। अब देखो बच्चों क्या होता है कि बेसिकली जो वेक्टर है आपके जो टेक्स्ट बुक में है, वेक्टर को मैं कैसे डिनोट करता हूँ, या तो बोल्ड लेटर से डिनोट करता हूँ, ठीक है, बोल्ड मतलब एकदम डार्क लेटर, या फिर उसके ऊपर बार लेता हूँ, ए बार। तो दोनों ही आपके वेक्टर हैं, ठीक है, तो ये आप याद रखना। अब यहाँ पे मैं दो वेक्टर लेता हूँ, कोई भी दो वेक्टर, तो दो वेक्टर लेते हैं हम लोग। सपोज ये एक वेक्टर हो गया, ये एक ए वेक्टर हो गया, ठीक है, इसको हम लोग ले लेते हैं, चलो ए वेक्टर हो गया, ओके, ये एक वेक्टर हो गया। दूसरा वेक्टर हम लोग लेते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक, ये बी वेक्टर हो गया। अब आपको पता है कि ये जो पार्ट रहता है ये टेल रहता है ये वाला, और ये जो एरो वाला रहता है ये हेड रहता है, ये मैंने आपको पहले बता दिया हुआ है, ठीक है। ये भी टेल रहेगा, ये हेड रहेगा। अब क्या होता है, इसको हम लोग को ऐड करना है। तो जब भी, भी आपको ऐड करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो ये टेल, टेल से लेके हेड तक आपने ए की ए, ए ले लिया, ठीक है, तो आपको जो बी है ना, बी, उसको ए के हेड से ज्वाइन करना है, ज्वाइन करना है, ठीक है। तो मतलब आपको ऐसे ज्वाइन करना है। तो ये हो गया बी वेक्टर। अब ये दोनों ज्वाइन हो गए, तो ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है, कॉम्बिनेशन वो ए के टेल से स्टार्ट होता है और बी के हेड पर ख़त्म होता है, ठीक है। तो ये इन दोनों का कॉम्बिनेशन, that is addition होता है। तो ये जो बच्चों है वेक्टर, वेक्टर लिया तो मैं बार ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सारे डार्क लेटर में आपको दिखेंगे, ठीक है, क्योंकि मार्कर है, सीधी सी बात है, तो सारा ही डार्क दिखेगा। इसके लिए मैं ऊपर बार ले लेता हूँ, या फिर उसको हम लोग वेक्टर भी बोलते हैं। इसको आप बार बोलो या फिर उसको वेक्टर बोलो, तो मैं ए वेक्टर बोलूँगा, ठीक है। तो ये ए वेक्टर था और ये बी वेक्टर था, तो दोनों का यहाँ पे एडिशन हो जाएगा बच्चों, ठीक है। तो ये हो गया ए प्लस बी। अब देखो, तो जो एडिशन जो हुआ वो ए के टेल से बी के हेड पर हुआ है। जो, जो फाइनल वेक्टर मिला है दोनों का एडिशन, वो ए के टेल से बी के हेड तक मिला है। तो ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वो याद रखना, ठीक है। और यही इसी ये जो लॉ है, इस लॉ को हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, triangle, triangle law of vector addition, ठीक है। तो ये आपको याद रहेगा triangle law of vector addition क्या होता है। देखो ये पूरा आपको ट्रायंगल जैसे एक दिख रहा है, है ना। तो इसमें बेसिकली दो वेक्टर होते हैं, दोनों को कंबाइन होते हैं, दोनों का ऐड, दोनों ऐड, ऐड होते हैं, ठीक है, in the form of triangle law of vector addition. तो ये समझा बच्चों, ये हो गया आपका triangle law of vector addition. अब एक और चीज़ याद रखना कि जो इसका लेंथ रहता है ना, जैसे ये जो एक वेक्टर में दिखाया हूँ, तो जो इसका लेंथ रहेगा यहाँ से लेके यहाँ तक, जो भी लेंथ रहेगा यहाँ पे लेंथ, ठीक है, जो भी लेंथ रहेगा वो मैग्नीट्यूड, इसके मैग्नीट्यूड के बराबर रहेगा, ठीक है, इसके मैग्नीट्यूड के बराबर रहेगा। मतलब जो भी इसका लेंथ रहेगा वो आपका मैग्नीट्यूड रहेगा। डायरेक्शन तो वो आपका दिखाई रहा है एरो, ठीक है, तो डायरेक्शन उधर की तरफ रहेगा और जो उसका लेंथ रहेगा वो, वो मैग्नीट्यूड रहेगा, ये आप याद रखना। और यहाँ पे हम लोगों ने ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन देख लिया, ठीक है। तो इसका एक और एग्जांपल ले लो। सपोज एक वेक्टर ऐसा है, एक वेक्टर ऐसा है, ठीक है, एक वेक्टर ऐसा है, तो ये वेक्टर सपोज पी है, ये वेक्टर क्यू है, तो इसका ये यहाँ से जॉइन है, तो इसका जो एडिशन रहेगा वो ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन, मतलब पी के टेल से क्यू के हेड तक होगा, ठीक है। तो ये आपका P bar plus Q bar हो गया, ठीक है। तो ये हो गया, ये भी हो गया ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन, समझा। तो बच्चों ये आपको ये इंपॉर्टेंट है याद रखना, ये होता है टेल किसी भी वेक्टर का और ये पार्ट होता है एरो वाला हेड होता है, ठीक है, ये हमेशा याद रखना। तो ये हो गया आपका बच्चों ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन। अब हम लोग आगे देखते हैं, अब ये जो ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन आया, इस पे हम लोग कम्यूटेटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ देखते हैं वैलिड होता है कि नहीं, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखना कि मैं यहाँ पे नोट्स आपको प्रोवाइड शायद ही कर पाऊँगा, तो आपको पता है कि जो मैं बता रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ, वो समझ में आ रहा है, ठीक है। ऐसा आप कमेंट में बताते हो कि हाँ समझ में आता है, तो जब आपको जब समझ में आ रहा है तो जो नोट्स है बच्चों वो आप खुद से बनाने का ट्राई करो, वो ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। जैसे अभी मैंने ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन बताया, तो आपने, आपने जो भी मैंने बताया जैसा वेक्टर बताया तो आपने वेक्टर बुक में लगा लिखना है, और जो भी बनता है उसका final A plus B vector, उसको ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन नाम देना है, वो बन गया ना नोट्स। उसमें क्या है, ईजी है, बहुत ईजी है नोट्स बनाना, ठीक है। तो आप खुद से नोट्स बनाइए, जो भी मैं बता रहा हूँ यहाँ पे वो आप नोट्स बना सकते हैं ईजिली। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कम्यूटेटिव लॉ होता है या फिर एसोसिएटिव लॉ वैलिड होता है कि नहीं इसमें। तो सपोज मैं दो वेक्टर लेता हूँ, दो वेक्टर मतलब दो एक, एक दो एक ट्रायंगल यहाँ पे लूँगा, एक ट्रायंगल यहाँ पे, तो ये हो गया लेट से वेक्टर ए, इसका नेमिंग देता हूँ ओ से लेके पी तक, ठीक है। ये वेक्टर हो गया बी, वेक्टर का साइन नहीं दिखाया मैंने, वेक्टर का साइन दिखाना ज़रूरी है, ठीक है। ये हो गया पी से क्यू, इसका जो दोनों का एडिशन मिलेगा, इसके टेल से इसके हेड तक मिलेगा। तो ये हो गया A bar plus B bar या फिर A vector plus B vector. अब दूसरा मैं लेता हूँ, दूसरा ट्रायंगल। दूसरा ट्रायंगल है बच्चों, मैं पहले बी लेता हूँ यहाँ पे, बी और ये हो गया आपका ए, ठीक है। तो इसका जो फाइनल मिलेगा इसके टेल से इसके हेड तक मिलेगा। तो ये हो गया आपका, ये सॉरी ये ए बार था ना, ये बार ये बी बार, तो ये हो जाएगा आपका B bar plus A bar. तो मैंने क्या देखा दोनों ट्रायंगल से, ये देखो A bar plus B bar और B bar plus A bar, ये दोनों इक्वल आएंगे वैल्यू, ठीक है। चाहे ए बार आप पहले रखो, बी बार बाद में रखो, या चाहे आप बी बार पहले रखो, ए बार बाद में रखो। यहाँ पे देखो पहले बी बार है फिर ए बार है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं कि A bar plus B bar from one, from this triangle and from this triangle, A bar plus B bar is equals to B bar plus A bar. तो जो ये लॉ है बच्चों, इसको हम लोग बोलते हैं it is commutative, ठीक है। तो जो वेक्टर एडिशन, यहाँ पे जो भी वेक्टर एडिशन आया वो वेक्टर एडिशन आपका क्या रहेगा, वो रहेगा आपका कम्यूटेटिव। कम्यूटेटिव लॉ भी बोल दो आप, कुछ भी बोलो, ठीक है। कम्यूटेटिव लॉ भी बोल दोगे चलो गया, इसको हम लोग कम्यूटेटिव लॉ बोलते हैं, ठीक है। तो ये कम्यूटेटिव लॉ वैलिड करता है, इस पर वैलिड होता है वेक्टर एडिशन पे। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं एसोसिएटिव लॉ वैलिड होता है कि नहीं वेक्टर एडिशन पे। तो अब बच्चों अभी हम लोग लेते हैं सिर्फ एक ही ट्रायंगल में आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। ये कैमरा हिल रहा है क्या? ओके। तो अब सपोज ये एक वेक्टर है ए, ये एक वेक्टर है, मैं बड़ा ले रहा हूँ, एक वेक्टर है ए, ठीक है, ये एक वेक्टर है बी, ठीक है, ये एक वेक्टर है सी। मैंने यहाँ पे तीन वेक्टर लिया हुआ है, वेक्टर ए बी सी, ये तीनों स्टार्टिंग से सब सारे जॉइन है, ठीक है। Tail to head, tail to head, tail to head, ठीक है। तो बच्चों अब मैं क्या करूँगा कि अब ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन आपको पता है, तो ए और बी के, ए और बी के बीच में ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन क्या रहेगा, यहाँ से लेके आप यहाँ पे एरो मार दो, ये एरो गलत हो गया क्या, ठीक है। ए और बी का जो ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन रहेगा वो कुछ ऐसा रहेगा, मतलब ये जो है वो है A A vector plus B vector का, ये जो रिजल्टेंट है, ये जो रिजल्टेंट वेक्टर जो है वो ए प्लस बी है, ठीक है। अब देखो मैं अगर यहाँ से यहाँ पे ले लूँ ये वाला चीज़, मैं अगर यहाँ से यहाँ पे एरो मार दूँ तो देखो ये B bar plus C bar हो जाता है, ये वाला वेक्टर, ये जो वेक्टर है वो B bar plus C bar हो जाएगा, ये रिजल्टेंट किसका रहेगा, B vector plus C vector का रहेगा, ठीक, इतना समझा। अब मैं फाइनल में इसको मार दूँ यहाँ से लेके इसके टेल से इसके हेड तक, ठीक है, मैं थोड़ा गैप लिया हूँ बीच में, इसके टेल से इसके हेड तक। तो देखो पहले मैं इसकी बात करता हूँ, ये यहाँ से यहाँ तक एरो है और ये यहाँ से यहाँ तक एरो है, मतलब पहले यहाँ पे A bar plus B bar है, फिर प्लस सी बार है। ये समझा आपको, A bar plus B bar पहले एरो है, फिर इसके हेड से सी गया हुआ है, ठीक है। तो ये दोनों का एडिशन हो जाएगा, इसका ये वेक्टर का और ये वेक्टर का ये एडिशन हो जाएगा। और दूसरा आप देखो, ये एक तो ए वेक्टर है, A vector plus B plus C vector है ना, ये वाला वेक्टर, इसका भी तो रिजल्टेंट है ना, समझा आपको मैं क्या बोल रहा हूँ। यहाँ पे दो अलग अलग वेक्टर आए, एक तो एक ऐसे आया है, एक ऐसे आया है, ये ये ए वेक्टर है, तो ये है आपका बी प्लस सी वेक्टर है, बी प्लस सी वेक्टर, ये दोनों का एडिशन ये वाला रहेगा, ये दोनों का एडिशन क्या रहेगा, A bar plus B plus C bar, B plus C bar. और दूसरा जो आया है प्रूफ क्या हुआ है, ये दूसरा आपका क्या प्रूफ है, हाँ एक बीच में से आया था जो कि A bar plus B bar, एक एरो था और एक ये एरो था, और रिजल्टेंट आपका ये है, ठीक है। तो ये सी बार था। तो ये, ये क्या प्रूफ हुआ है कि पहले A bar plus B bar plus C bar, ठीक है। तो देखो ये जो, ये जो रिजल्टेंट है, मतलब इसका ये भी ऐड है, इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं, कैसे, A bar plus B bar plus C bar. तो ये जो रिजल्टेंट है वो दो है, दो चीज़ आया, एक ये आया है, ये किससे आया है, ये वाला टर्म ये आया है, ये एरो प्लस ये एरो, ये वाला मतलब ये वाला वेक्टर प्लस ये वाला वेक्टर, ये टर्म पूरा आया है। और जो ये टर्म आया है वो ये वेक्टर ए वेक्टर प्लस ये वाला वेक्टर, ये वाला वेक्टर कौन सा है, बी प्लस सी है, ठीक है, ये वाला टर्म उससे आया है। तो दोनों से हमें क्या मालूम पड़ता है कि A bar plus B bar plus C bar is equals to A bar plus B bar vector, bar बोलो वेक्टर बोलो बात एक ही, मैंने पहले ही बोल दिया है, मुझे बार बोलने या वेक्टर बोलो बात एक ही है, ठीक है। तो इसमें क्या बोला है कि जो वेक्टर ए और बी पहले आप ऐड करो, बाद में सी को ऐड करो, या फिर बी और सी वेक्टर को पहले ऐड करो उसके बाद ए में ए वेक्टर को ऐड करो, तो जो भी आप रिजल्टेंट वेक्टर मिलेगा वो इक्वल ही आने वाला है, ठीक है, दोनों इक्वल ही आएगा। मतलब अगर पहले सपोज ए प्लस बी को आपने ऐड किया, A vector plus B vector को ऐड किया तो सपोज फिफ्टीन मिलता है, और सी वेक्टर आपका होता है, सी वेक्टर सपोज मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, सी वेक्टर होता है फाइव, तो ये ट्वेंटी हो गया। या फिर ए वेक्टर पहले आपका फाइव रहता है, ठीक है, और बी प्लस सी आपका फिफ्टीन मिलता है, तो बात वही हो गया ना, दोनों ट्वेंटी ट्वेंटी हो गया, ठीक है।
बी प्लस सी यहाँ पे फिफ्टीन आता है, यहाँ पे ए प्लस बी फिफ्टीन आता है, तो ये बात एक ही हो गया। तो इसको हम लोग बोलते हैं, इस लॉ को बोलते हैं एसोसिएटिव लॉ। कौन सा लॉ? एसोसिएटिव लॉ। तो जो वेक्टर एडिशन है वो एसोसिएटिव लॉ को भी फॉलो करता है, ठीक है, कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करता है और दूसरा एसोसिएटिव लॉ को भी फॉलो करता है वेक्टर एडिशन। तो ये याद रहेगा। ओके भाई, ओके जी। अब नेक्स्ट हम लोग आगे, आगे देखते हैं। अब बच्चों जो आगे है आपका, देखो वेक्टर एडिशन कम्यूटेटिव लॉ को फॉलो करता है और दूसरा एसोसिएटिव लॉ को, तो ये याद रखना है आपको। और इसका हमने अभी थोड़ा छोटा सा प्रूफ भी देखा कैसे आता है। तो अगर सपोज बच्चों एक वेक्टर आपका ऐसा है ए वेक्टर, ठीक है, और दूसरा वेक्टर यहाँ से लेके यहाँ तक है, that is minus A vector. तो इसका रिजल्टेंट क्या होता है, इसका रिजल्टेंट क्या होगा, इसका जो रिजल्टेंट वेक्टर होगा वो A bar plus minus A bar हमेशा, ठीक है, ऐसा होगा। तो that is A bar minus A bar ऐसा होगा। तो ये क्या आ जाएगा, जीरो, ठीक है। तो इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं, ये जो वेक्टर रहेगा, जो टोटल वेक्टर, टोटल वेक्टर, ठीक है, सम ऑफ वेक्टर, जो सम ऑफ वेक्टर यहाँ पे रहेगा या फिर you can say addition of जो वेक्टर यहाँ पे रहेगा वो रहेगा नल वेक्टर, ठीक है, और इसको हम लोग जीरो वेक्टर भी बोलते हैं, दोनों बोलते हैं, ठीक है। तो ये याद रहेगा बच्चों, अगर दोनों वेक्टर माइनस हो जाए, ठीक है। ये यहाँ पे एक चीज़ आपको नोट करना ज़रूरी है कि यहाँ पे दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए, ठीक है। अगर इसका फाइव है तो इसका भी फाइव ही रहना चाहिए मैग्नीट्यूड। अब डायरेक्शन अपोजिट है तो हम लोग माइनस फाइव लेते हैं, ठीक है, डायरेक्शन अपोजिट है तो माइनस फाइव लेंगे, वरना फिर अगर ये अगर ज़्यादा रहा, ज़्यादा रहा मतलब सेवन रहा तो ये माइनस टू आएगा आंसर, बट दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होना चाहिए दोनों वेक्टर का, तब जाके आपका नल वेक्टर और you can say zero vector आता है। तो एक और वेक्टर हमने देखा that is null vector और जीरो वेक्टर, ठीक है। तो ये याद रहेगा बच्चों आपको, ठीक है। तो यहाँ तक हमको समझ में आता है। अब क्या होता है बच्चों कि अगर किसी भी वेक्टर को, किसी भी वेक्टर को आप जीरो से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको पता ही है कि किसी anything multiply into zero will be zero. और अगर आप किसी भी वेक्टर को जीरो से ऐड करोगे तो वो वेक्टर ही आएगा, क्योंकि आपको पता है कोई भी नंबर प्लस जीरो तो नंबर ही आता है, है ना। नंबर लेना two plus zero is two, तो कोई भी vector plus zero is that vector. तो ये चीज़ छोटी चीज़ है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो फिर अब हम लोग आते हैं सब्ट्रैक्शंस ऑफ वेक्टर। अभी तो हम लोग एडिशंस ऑफ वेक्टर देख रहे थे, ठीक है। अब हम आएंगे सब्ट्रैक्शंस ऑफ वेक्टर पे। ओके, तो बच्चों जो सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर है, सपोज मैं दो वेक्टर लेता हूँ, यहाँ पे दो वेक्टर लेते हैं, एक वेक्टर हो गया आपका ये ए बार, ठीक है, दूसरा वेक्टर हो गया आपका लेट से कैसा है, लेट से जो दूसरा वेक्टर है वो है माइन, ये हो गया ए बार, ये हो गया माइनस बी बार। तो नो, तो अगर मैं दोनों को कंबाइन करता हूँ, दोनों को मैं वेक्टर को कंबाइन करूँ तो ये ए बार आएगा और ये दूसरा माइनस बी बार, ये दोनों को कंबाइन किया हूँ तो दोनों का कॉम्बिनेशन जो है रिजल्टेंट है वो ट्रायंगल लॉ बनता है। ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन बहुत ईजी, हमेशा याद रखना है आपको, ठीक है। दोनों वेक्टर का जो एडिशन रहेगा, कॉम्बिनेशन रहेगा, वो इसके टेल से दूसरे वेक्टर के हेड तक जाएगा। तो ये हो गया A bar plus minus B bar. तो ये बेसिकली जो रिजल्टेंट है यहाँ पे, रिजल्टेंट क्या आता है, जो रिजल्टेंट वेक्टर आता है, रिजल्टेंट वेक्टर वो रहेगा A bar plus minus B bar. So इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं A bar minus B bar, बस यही है। तो ये हो गया आपका सब्ट्रैक्शन ऑफ वेक्टर। तो कोई भी वेक्टर एडिशन या सब्ट्रैक्शन करना बहुत ज़्यादा ईजी है, ठीक है, बट आपको बस आपको ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन आना चाहिए, ठीक है। तो अब हम एक और कंसेप्ट पे जाते हैं। अभी हमने ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन पढ़ा, ठीक है, ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वेक्टर में, ये आपको मैथ्स में भी रहेगा। अब दूसरा चीज़ है आपका, हम लोग पैरेललोग्राम वेक्टर, पैरेललो, क्या बोलते हैं, parallelogram, parallelogram law of vector addition, अब ये हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। अभी जो parallelogram law of vector addition है वो triangle law of vector addition से ही डिराइव होगा, ठीक है। पैरेललोग्राम का जो रिजल्टेंट वेक्टर आएगा वो ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर से ही आएगा। अब देखते हैं कैसे आता है, ठीक है। सो लेट्स देखते हैं। अब बच्चों जो, अ, parallelogram law of vector addition वो देखते हैं हम लोग ज़रा। तो देखो कैसा है कि दो वेक्टर है, अब दोनों जो वेक्टर है ना वो एक ऐसा वेक्टर है ए बी वेक्टर और ये हो गया आपका ए वेक्टर, ठीक है। नेमिंग दे देते हैं, सो मैं इसको देता हूँ ओ क्यू और पी। देखो ये जो नेमिंग दे रहे हो उस पर वेक्टर लगाना ज़रूरी नहीं है, क्यों? क्योंकि वेक्टर बी है, ये वाला वेक्टर है बी बार, वेक्टर यहाँ पे ए बार है, ठीक है। तो जो इसका रिजल्टेंट रहता है वो कुछ बीच में आता है, जो रिजल्टेंट वेक्टर रहेगा वो बीच में आता है। कैसे आता है वो देखते हैं। तो क्या अगर मैं इसके पैरेलल यहाँ पे ड्रॉ करूँ, पैरेलल, पैरेलल है ना, तो ये हो गया आपका बी बार, बी बार का पैरेलल इस पॉइंट ए वेक्टर के हेड पर मैं ड्रॉ किया, ठीक है। और इसका सेम पैरेलल मैं ऊपर ड्रॉ करता हूँ तो पैरेलो पैरेललोग्राम बनता है, है ना, सीधी सी बात है, पैरेललोग्राम बन गया। तो इसके लिए इसका नाम है parallelogram law of vector addition. तो देखो जो रिजल्टेंट बनेगा, रिजल्टेंट वो इसके टेल से, चलो रिजल्टेंट यहाँ पे ले लेता हूँ, इसके हेड तक रहेगा। अब देखो अगर मैं बात करूँ तो ये ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन ही कर रहा है, तो जो रिजल्टेंट है वो क्या रहेगा, ये, ये भी ए बार हो गया ना, रिजल्टेंट जो वेक्टर रहेगा यहाँ पे क्या रहेगा, A bar plus B bar. तो कुछ भी लगा लो, देख लो यार आप, ये देखो ये vector A bar plus B bar है ना, ट्रायंगल ऑफ, ये रिजल्टेंट रहेगा ना, triangle of A bar plus B bar. और अगर मैं ऊपर वाले की बात करूँ तो पहले बी बार आएगा फिर प्लस ए बार आएगा। तो हमने तो हमको पता है ना A bar plus B bar is equals to B bar plus A bar, commutative law, ये तो हमको पता है। तो आप या तो आप ये लिखो या तो आप ये लिखो, बात एक ही है, ठीक है। तो B bar plus A bar, ये जो रिजल्टेंट है B bar plus A bar भी आएगा और A bar plus B bar भी आ सकता है। तो ये किससे मिला है, ट्रायंगल लॉ से ही मिला ना, ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन। तो आप इसका जो रिजल्टेंट आया वो क्या आया, कुछ भी इन दोनों में से कोई भी आप एक ले लो, बात एक ही है, ठीक है। क्योंकि वेक्टर एडिशन जो है commutative law verify, commutative law को फॉलो करता है, ठीक है। तो जो parallelogram law of vector addition जो आया वो क्या आया, आर रिजल्टेंट जो वेक्टर आएगा वो क्या आएगा, A bar plus B bar. इन दोनों में से मैंने बोला कोई भी एक लो, कोई भी एक, तो ठीक है बच्चों, कुछ ऐसा आएगा। अब देखो, अब इस parallelogram law of vector addition में क्या होता है कि अगर आप इसका रिजल्टेंट निकालते हो, ठीक है, रिजल्टेंट वेक्टर आया ना, बट इसका हम लोग सिर्फ अगर मैग्नीट्यूड निकालें, मतलब सिर्फ वैल्यू, तो इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालने का जो तरीका है, मैग्नीट्यूड ऑफ आर, सिर्फ मैग्नीट्यूड ऑफ आर निकालने का जो तरीका है वो आपको ऐसे करना पड़ेगा, मैग्नीट्यूड में डालना पड़ेगा, is equals to under root of A A का स्क्वायर प्लस बी का square, sorry under root of magnitude of A का square plus under root of B का स्क्वायर, ठीक है। तो जो रिजल्टेंट वेक्टर है उसका जो मैग्नीट्यूड मिलेगा वो under root of magnitude of A का square plus magnitude of B का स्क्वायर, ये हमेशा याद रखना है, ठीक है। वो, वो दिख सकता है आपको पाइथागोरस थ्योरम से ही मिलने वाला है। पाइथागोरस थ्योरम देखो ना यहाँ पे, पाइथागोरस थ्योरम बेसिकली किस पे अप्लाई होता है, राइट एंगल ट्रायंगल पे, ठीक है, बट ये राइट एंगल ट्रायंगल नहीं है, है ना, बट फिर भी आपको याद रखना है कि जो रिजल्टेंट है वो यहाँ पे क्या आएगा, रिजल्टेंट ऑफ वेक्टर, ये, ये रिजल्टेंट है, ये रिजल्टेंट है, A bar plus B bar. तो इसका जो मैग्नीट्यूड सिर्फ निकालना रहेगा तो under root of A magnitude of A square plus magnitude of B square. तो ये आपको याद रखना है, ठीक ठीक, ओके। तो यहाँ पे आपका रिजल्टेंट मिल जाएगा। और अगर मैं बात करूँ कि इस, इसका डायरेक्शन निकालना है, तो डायरेक्शन हम लोग जो है थीटा से बताते हैं, डायरेक्शन जो है थीटा से बताते हैं हम लोग, थीटा। तो हम लोग बेसिकली टेन थीटा लेते हैं यहाँ पे, tan theta. So tan theta यहाँ पे क्या रहेगा बेसिकली, तो बच्चों जो डायरेक्शन है ना वो डिपेंड करता है कि आप वेक्टर ए के रिस्पेक्टिव में निकाल रहे हो, और सॉरी वेक्टर ए के रिस्पेक्टिव में निकाल रहे हो, मतलब आपको किसके कौन से वाले वेक्टर से निकालना है, किस, ठीक है, मतलब वेक्टर ए के रिस्पेक्टिव में निकालना है या फिर वेक्टर बी के रिस्पेक्टिव में निकालना है। तो बी के रिस्पेक्टिव में यहाँ पे आपको थीटा लेना पड़ेगा और ए के रिस्पेक्टिव में यहाँ पे आपको थीटा लेना पड़ेगा। तो जो मैं डायरेक्शन निकाल रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू वेक्टर, जो डायरेक्शन निकाल रहा हूँ with respect to vector A निकाल रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं थीटा लूंगा, जो थीटा जो भी रिजल्टेंट है ना, रिजल्टेंट वो वेक्टर ए के रिस्पेक्टिव से निकाल रहा हूँ, तो इसके लिए जो थीटा बनेगा वो वेक्टर ए से बनेगा, वेक्टर ए और रिजल्टेंट के बीच में बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो tan theta होता है, tan theta क्या होता है, opposite upon right angle triangle पे ए बी भी, ए बी लगते हैं, और आपको याद रखना है राइट एंगल ट्रायंगल ही ज़्यादातर आएगा वैसे। तो that is B bar, ठीक है, B bar magnitude of B bar upon magnitude of A bar. तो यहाँ पे जो थीटा आएगा, थीटा क्या आएगा, tan inverse magnitude of B bar upon magnitude of A bar. तो यहाँ से आपको डायरेक्शन मिल जाएगा किसका, इस रिजल्टेंट वेक्टर का, जो रिजल्टेंट वेक्टर है, और उसका मैग्नीट्यूड इससे मिलेगा, ठीक है। तो ये हो गया मैग्नीट्यूड फाइंड करने का तरीका, ये हो गया डायरेक्शन फाइंड करने का तरीका। तो ये आया रहेगा आपको, ओके। तो मैं I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा। इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल है, वो ज़रा देख लेते हैं क्या है। तो बच्चों न्यूमेरिकल को मैं अभी समझा देता हूँ, और एग्जाम्पल नंबर 4.1 को क्या है क्या उसमें, फिर आप रीड कर लेना। वो न्यूमेरिकल बोल रहा है कि रेन फॉल हो रहा है, ठीक है। तो रेन वर्टिकली फॉल होता है ऊपर से नीचे, और जो हवा है, हवा वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ बह रहा है, ठीक है। मतलब ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया, तो ईस्ट से वेस्ट की तरफ हवा चल रहा है और रेन ऊपर से वर्टिकली फॉल हो रहा है। वर्टिकली मतलब ऊपर से फॉल होता है ना, ऊपर से नीचे, और ईस्ट से ऐसे हवा चल रहा है और ऊपर से नीचे रेन फॉल हो रहा है। तो क्वेश्चन में बोला है कि जो बॉय है, बॉय यहाँ पे जो बॉय है वो अपना अम्ब्रेला that is छाता, छाता चलो ऐसे बना देता हूँ, छाता, ठीक है। तो वो जो बॉय है अपना अम्ब्रेला, वो बॉय बस स्टॉप पे खड़ा है, तो जो बॉय है अपना जो अम्ब्रेला वो कौन से डायरेक्शन में रखेगा, ठीक है, और कितने एंगल पर रखेगा, कौन से डायरेक्शन में और कितने एंगल पे रखेगा। अब सीधी सी बात है, आप लॉजिकली सोचो, लॉजिकली अगर आप सोचते हो तो हवा, हवा ऐसे चल रहा है और बारिश ऊपर से नीचे आ रही है, तो बॉय ऐसे इस डायरेक्शन में रखेगा ना छाता अपना, जो अम्ब्रेला है वो इस डायरेक्शन में रखेगा। बट वही पूछा है कि ये जो एंगल है वर्टिकली, ये जो एंगल है वो कितना होगा, ठीक है। ये छाता है, ये बॉय ने छाता यहाँ पे ओपन किया हुआ है, ठीक है, और ये थीटा बेसिकली पूछा है कि कौन से एंगल में वो छाता अपना ओपन करेगा, क्योंकि वो इसी डायरेक्शन में वो छाता खोलेगा ना, सीधी सी बात है। तो फिर ये बेसिकली यही है क्वेश्चन, आप रीड कर लो, मैं आपको टेक्स्ट बुक दिखा देता हूँ। ये देखो, हम्म, ठीक है, ये पूरा इसमें नहीं दिख रहा होगा तो आप अपने टेक्स्ट बुक से रीड कर सकते हो। चलो ठीक है, आपने रीड कर लिया तो ये समझ गया आपको बच्चों। जो वेलो, जो आपका रेन है वो ऊपर से नीचे की तरफ गिरता है, ठीक है, तो एक वो वेलोसिटी से गिरता है, वेलोसिटी ऑफ रेन। और वेक्टर को हम लोग हमेशा बार या फिर वेक्टर, ये कैप, कैप ये बार होता है बेसिकली, ठीक है, बार या फिर वेक्टर बोलो या फिर बार बोलो, या फिर बोल्ड लेटर में भी आ सकता है। अगर प्रिंटिंग में आएगा तो बोल्ड लेटर में आएगा। आप तो बोल्ड लेटर कितना टाइम में बना होगा, ऐसा वी वी ऐसा, अब उधर डिजाइन तो बनाते बैठोगे नहीं, इसके लिए आपको क्या करना है, बार लगाना है सीधा, ठीक है। तो जो विंड है वो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है एक वेलोसिटी से, मैंने ले लिया velocity of rain V vector, और जो आपका हवा है वो ईस्ट से वेस्ट की तरफ चल रहा है, मतलब velocity of wind, velocity vector quantity होता है, हमेशा याद है, ठीक है, आपको याद, मतलब इसमें क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। तो अभी आपको पता है कि जो नॉर्थ साउथ वेस्ट कैसा होता है, आपको पता है ना, नॉर्थ ऐसा होता है, ये साउथ होता है, नॉर्थ के ये साइड में ईस्ट होता है, ये वेस्ट होता है, ये हमेशा आपको याद रखना है, ठीक है। कभी भी आपको ईस्ट वेस्ट मा-, मालूम करना है तो ये नॉर्थ, ये east, north south east west, north की राइट साइड में अगर मैं सामने से देख रहा हूँ तो राइट साइड में ईस्ट रहता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अब बेसिकली हमको क्या करना है, इसका रिजल्टेंट निकालना। अब देखो यहाँ पे ये वेलोसिटी ऑफ विंड है, ये वेलोसिटी ऑफ रेन है, रेन है, ठीक है। तो इसका रिजल्टेंट क्या आएगा, इसका resultant, resultant basically parallelogram law of vector addition से आएगा, है ना। तो parallelogram law of vector addition क्या है पता है ना आपको, पता है कि नहीं पता है? रिजल्टेंट बीच में रहता है, रिजल्टेंट बीच में रहता है, ठीक है, ये याद है ना। तो रिजल्टेंट यहाँ पे क्या होगा, जो रिजल्टेंट होगा वो होगा V R vector plus V W vector, तो ये हो गया आपका बाय पैरेललोग्राम। अब नहीं यार, V R plus V W, ठीक है। तो ये आपका रिजल्टेंट वेक्टर हो गया। तो रिजल्टेंट वेक्टर का हमको क्या फाइंड करना है, हमको क्या फाइंड करना है, हमको पहले इसका मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली बच्चों जो हम लोग रिजल्टेंट फाइंड कर रहे हैं वो हम लोग रिजल्टेंट वेलोसिटी फाइंड कर रहे हैं, क्योंकि देखो एक तो जो ऊपर से रेन बारिश टपक रहा है वो भी एक वेलोसिटी से टपक रहा है ना, और जो हवा चल रहा है वो भी एक वेलोसिटी से चल रहा है, वो उस तरफ चल रहा है ईस्ट से वेस्ट, और ऊपर से नीचे बारिश आ रहा है। तो जो रिजल्टेंट वेलोसिटी होगी है ना, रिजल्टेंट वेलोसिटी मतलब दोनों का कंबाइन करके, हवा का और एयर का, ठीक है। तो बारिश कुछ ऐसे ऐसे आएगा, इस तरफ आएगा ना बारिश, तो वही यहाँ पे दिखाया है, बारिश इस डायरेक्शन में आएगा, बारिश सीधा नीचे नहीं गिरेगा, इस डायरेक्शन में आएगा। तो जो भी बारिश इस डायरेक्शन में गिर रहा है, इस डायरेक्शन में चलेगा ना, तभी तो उसको छाता को ऐसा ओपन रखना है, ऐसे ये वाले एंगल में, ठीक है। तो जो रिजल्टेंट वेलोसिटी आएगा वो देखते हैं कितना आता है। ओके, तो let's find out the magnitude first, क्योंकि रिजल्ट हम लोग जो रिजल्टेंट फाइंड करते हैं उसका मैग्नीट्यूड ही फाइंड करते हैं। तो जो रिजल्टेंट है वो आपको पता है कि velocity of rain plus velocity of water. Okay, अब मैंने इसमें लिखना ही भूल गया यार, क्या लिखना है, वैल्यू लिखना ही भूल गया। तो इसका किसकी वेलोसिटी, जो रेन की वेलोसिटी है, रेन की वेलोसिटी वो कितनी है, 35 मीटर पर सेकेंड। और जो विंड की वेलोसिटी है वो कितनी है, 12 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। ये आपको गिवन है, ये गिवन में लिखना भूल गया था। तो इसका हम लोग को मैग्नीट्यूड निकालना है। तो मैग्नीट्यूड निकालने के लिए मैंने आपको बताया था इन दोनों का मैग्नीट्यूड का, और ये मैग्नीट्यूड ही दिया है आपका, डायरेक्शन नहीं दिया है। ये जो दिया है ना ऊपर मैग्नीट्यूड ही दिया है। वी आर का स्क्वायर प्लस वी डब्ल्यू का square, so that will be V R का 35 का स्क्वायर प्लस 12 का square, so that will be 35 का स्क्वायर आप करते हो तो 35 तो इजीली मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, 35 तो 35, ठीक है। 35 टू 35 करते हैं फटाफट, कितना आता है, 25, 15, 16, 17, 15, this is nine, 10, so that will be 5 7 5 12 1 1 2 1 2 2 5 plus 12 का स्क्वायर 144 होता है ना, ठीक है। तो इन दोनों को एडिशन करते हैं, यार मार्कर काफ़ी डार्क है, इन दोनों को एडिशन करते हैं, five plus four nine, Two four five six, two plus one three, one three six nine. One three six nine का आपको स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। स्क्वायर रूट कैसे निकालते हैं आपको पता है? पता है, पता है, पता है, आपको पता है ना? ठीक है, नहीं पता है, नहीं पता है, क्या बात करो यार। स्क्वायर रूट निकालना ऐसे निकालते हैं अपन। स्क्वायर रूट निकालना सीखा था ना यार, ये वाला डिवीजन, कौन सा तो डिवीजन बोलते हैं मुझे याद नहीं आ रहा है। ये वन थ्री रहता है, सिक्स नाइन रहता है, ठीक है। दो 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 नंबर पे बार लगाते हैं अपन, तो अपने को, हम लोग को एक ऐसा यहाँ पे नंबर लेना रहता है जो कि सेम नंबर से मल्टीप्लाई होना चाहिए। जैसे टू टू जा, टू इंटू टू होता है, फोर इंटू फोर होता है, तो टू इंटू टू करेंगे तो फोर आएगा, फोर इंटू फोर करेंगे तो सिक्सटीन आएगा, तो थर्टीन से वो ज़्यादा हो जाएगा ना, तो थ्री इंटू थ्री लेते हैं, थ्री इंटू थ्री, हाँ बराबर सही रहेगा। सो थ्री थ्री और यहाँ पे थ्री ऐड करना है, so three into three nine होता है, और यहाँ पे आपको थ्री ऐड भी कर देना है, तो थ्री प्लस थ्री सिक्स हो गया, और ये माइनस होता है, thirteen minus nine, thirteen, ten, eleven, twelve, thirteen, four होता है। अब ये सिक्स नाइन दोनों को साथ में लिख देना है। तो अभी आपको ऐसा नंबर लेना है यहाँ पे सेम नंबर, मतलब six sixty two into two यहाँ पे आना चाहिए, सिक्सटी थ्री इंटू थ्री आना चाहिए, सिक्सटी फोर इंटू फोर आना चाहिए, ऐसा आना चाहिए। तो मैं यहाँ पे लेता हूँ seven, sixty seven into seven, ठीक है, और यहाँ पे आपको सेवन ऐड भी करना है। तो सिक्सटी सेवन इंटू सेवन देखते हैं कितना होता है, सेवन सेवन, क्योंकि लास्ट में मुझे नाइन दिख रहा था ना, तो इसके लिए मैं सेवन इंटू सेवन करता हूँ लास्ट में, तो सेवन सेवन फोर्टी नाइन होता है, seven seven forty nine, seven six forty two, forty two plus four forty six, तो फोर सिक्सटी नाइन बराबर आता है, फोर सिक्सटी नाइन बराबर आ गया, मतलब ये ज़ीरो हो गया। तो जब ये ज़ीरो आ गया, इसको ऐड करोगे तो seven seven fourteen seventy four, ठीक है। तो इसका कोई वैल्यू नहीं है, बट इसका कोई मतलब नहीं है, बट ये आपका ज़ीरो आ गया ना, तो ये मैटर करता है। तो जब ये ज़ीरो आ गया तो जो भी आपका यहाँ पे नंबर रहता है वो इसका स्क्वायर रूट रहता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे thirty seven one three six nine का स्क्वायर रूट रहेगा। सो यहाँ पे जो वैल्यू है वो है थर्टी सेवन मीटर पर सेकेंड। तो जो रिजल्टेंट जो वेलोसिटी है, रिजल्टेंट जो वेलोसिटी है रेन का, वो रहेगा थर्टी सेवन मीटर पर सेकेंड। ये समझा? मतलब देखो इन दोनों से भी फास्ट है, इसका रेन का तो वेलोसिटी थर्टी फाइव है, विंड का वेलोसिटी ट्वेल्व है, लेकिन इन दोनों से भी तेज चल रहा है वो, ठीक है। इसके, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसका डायरेक्शन निकालते हैं। ये तो मैग्नीट्यूड था, magnitude of, magnitude of resultant velocity. अब हम लोग देखेंगे कि इसका डायरेक्शन क्या है। अब, अब जो बच, जो यहाँ पर बॉय खड़ा है उसको कौन से डायरेक्शन में अम्ब्रेला को रखना है और कितने डिग्री पर रखना है, ठीक है। तो ये समझ गए आपको। तो ये बेसिकली, ये बेसिकली तो अब हम लोग डायरेक्शन निकालने के लिए मैंने आपको बताया था क्या हम लोग लेते हैं, थीटा लेते हैं, टैन थीटा।
अब हमको डायरेक्शन ना वर्टिकली निकालना है, वर्टिकली मतलब ये थीटा लेंगे। डायरेक्शन किसके हिसाब से निकालना है, वी आर के हिसाब से निकालना है। और रिजल्टेंट कौन सा, ये है ना रिजल्टेंट, तो डायरेक्शन हम लोग रिजल्ट हमेशा डायरेक्शन रिजल्टेंट का ही निकालते हैं, और किसके रिस्पेक्ट से निकालना है वो आपको वहाँ पे यहाँ पे एंगल, मतलब यहाँ पे मैं रेन के हिसाब से निकाला हूँ, क्योंकि रेन ऊपर से नीचे फॉल हो रहा है ना, तो रेन के हिसाब से निकाला हूँ डायरेक्शन। सो यहाँ पे जो टेन थीटा होगा, सपोज मैं इसको भी ऐसा कर देता हूँ यहाँ पे, हाँ एरो इसके पैरेलल यहाँ पे बना दिया, तो टेन थीटा क्या होता है पता है आपको, ये वी डब्ल्यू हो गया, इसके पैरेलल मैंने ये बनाया, तो टेन थीटा क्या होता है, हम्म, opposite upon adjacent sine theta cos theta पता है ना। अपोजिट यहाँ पे क्या है, और हमें हमेशा मैग्नीट्यूड लेते हैं, अपोजिट यहाँ पे वी डब्ल्यू है, magnitude of V W, magnitude of V R. So magnitude of V W दिया है ट्वेल्व अपॉन थर्टी फाइव, तो, तो ये तो आपका इजीली डिवाइड हो जाएगा, मैं डिवाइड नहीं करने वाला, that is zero point three four three. So tan theta, अभी तक थीटा मिला नहीं है कौन से एंगल में वो छाता लेके अपना खड़ा रहेगा, तो ये छाता जो रहेगा उसका छाता, छाता कौन से एंगल में लेके वो बॉय खड़ा है, ठीक है, ठीक है, कौन से एंगल में, वो अभी एंगल अपनी एंगल ही अपन फाइंड कर रहे हैं। तो ये तो एंगल यहाँ पे मिला नहीं, सिर्फ tan theta की वैल्यू मिली है। सो थीटा यहाँ पे जो होगा वो होगा tan inverse zero point three four three. अब इसको हम लोग बच्चों लॉग बुक से निकालेंगे यहाँ पे एंगल, ठीक है। तो लॉग बुक तो मैं एक सेपरेट सोच रहा हूँ वीडियो बना दूँ आपको, लॉग बुक कैसे यूज़ करते हैं, बट मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो देखो बच्चों, ये जो टैन इनवर्स है ना, आपको लॉग बुक में, जो लॉग बुक है वो टेंजेंट में जाना पड़ेगा, नेचुरल टेंजेंट, ठीक है। अब ये इनवर्स 0.343 है, मतलब ये जो, ये जो सारे हैं ना पॉइंट, ये जो सारे, ये सब पॉइंट में है, ये सारे जीरो, ये देखो जीरो पॉइंट में ही है, ये सारे वैल्यू जीरो पॉइंट में ही है, ठीक है। और ये जो मीन डिफरेंस है उसको ऐड करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। अब देखो 0.343, 0.343 इसमें कहाँ पे आएगा, कहाँ पे आएगा वो देखते हैं, ठीक है। 0.343 के आसपास, मतलब ज़रूरी नहीं कि उतना ही मिले, 343 के आसपास देखते हैं, 0 पॉइंट, ये सारे पॉइंट में, तो मतलब आपको क्या देखना है बेसिकली 343 कहाँ पे है, 3430 के आसपास। तो अगर मैं बात करूँ, ये देखो आपको दिख रहा है लॉगबुक में, को मैं इस पर फोकस कर देता हूँ, ठीक है। तो three four three, three four क्या है वैल्यू, थ्री फोर थ्री है ना, थ्री फोर, अरे थ्री फोर जीरो है, तो इसमें देख लेते हैं। 343 मतलब बेसिकली हो गया ये 3430, ठीक है।
जो थ्री फोर थ्री है उसको मैं थ्री फोर थ्री ज़ीरो भी लिख सकता हूँ, ठीक है। तो अभी हम लोग इसमें देख रहे थे थ्री फोर थ्री ज़ीरो, ये देखो थ्री फोर फोर थ्री है, ठीक है भाई, three four three, three four two four है यहाँ पे देखो, थ्री फोर टू फोर मतलब आसपास है, point three four two four है यहाँ पे, दिख रहा है। तो मतलब थ्री फोर थ्री ज़ीरो के आसपास है ना, छः ही कम है इसमें, ये थ्री ज़ीरो है यहाँ पे लास्ट में, ये टू फोर है, दिख रहा है, मतलब छः कम है, तो छः आपको ऐड करना पड़ेगा। इसका मतलब ये हो गया सिक्स, ये देखो यहाँ पे सिक्स, ये जो, जो मीन डिफरेंस है ना यहाँ पे टू दिख रहा है, टू, ठीक है, इसको मीन डिफरेंस किधर गया, टू, टू मिनट्स। अगर थ्री फोर टू फोर में मैं सिक्स ऐड कर दूंगा, ये वाला नंबर सिक्स, तो थ्री फोर थ्री ज़ीरो हो जाता है। तो ये basically point three four three zero आ जाएगा। तो इसका सामने का डिग्री कौन सा है, सामने का डिग्री जो है वो एटीन डिग्री है, देखो यहाँ पे ये एटीन डिग्री है, दिख रहा है। ये जो इसके सामने जो भी नंबर आया आपका थ्री फोर टू फोर, उसके सामने वाला जो डिग्री है, डिग्री वो एटीन डिग्री है, और जो भी ऐड करते हो आप वो टू मिनट्स है। इसका मतलब जो एंगल आया मेरा वो कितना आया, एटीन डिग्री टू मिनट्स। ये समझा कैसे देखा मैं लॉग बुक से, ये समझा, ठीक है। इस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो चाहिए तो बना दूंगा, उसको कोई इशू नहीं है, ठीक। सॉरी बच्चों, ये सिर्फ टू मिनट्स नहीं है, ये टू सिर्फ टू मिनट्स नहीं है, ठीक है। ये देखो हम लोगों का जो वैल्यू आया था एटीन डिग्री पे, यहाँ पे आया था ना थ्री फोर टू फोर, दिख रहा है, three four two four plus हम लोगों ने सिक्स किया था, तो एटीन डिग्री तो आपने देखना ही है, एटीन डिग्री तो आपको देखना ही है, बट उसके ऊपर का मिनट्स भी देखना है। तो मिनट्स कितना है यहाँ पे, फिफ्टी फोर मिनट्स है, जो कि ज़ीरो पॉइंट नाइन डिग्री है। तो इसका मतलब एटीन डिग्री प्लस ज़ीरो पॉइंट नाइन डिग्री, ठीक है, एटीन डिग्री प्लस ये ज़ीरो पॉइंट नाइन डिग्री ऐड करना है, फिर इसमें टू मिनट्स आपको ऐड करना है, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया eighteen degree, eighteen degree plus zero point nine degree और ये होगा आपका टू मिनट्स, ठीक। तो ये eighteen plus zero point nine around nineteen के आसपास ही आ जाता है, ठीक है ना। या फिर चाहिए तो इसका मिनट ऐड कर दो, वो भी बात सही है। तो ये एटीन पॉइंट ज़ीरो नाइन आ जाता है डिग्री, eighteen point zero nine degree आ जाता है टू मिनट्स, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है कि अगर ये दोनों को मैं टू मिनट्स है ना, तो मतलब आसपास ही है, तो टू मिनट्स को अगर डिग्री में कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, eighteen point zero nine plus two upon sixty, ये डिग्री में आ गया, ठीक है। ये पूरा टर्म ही आपका डिग्री में आ गया, क्योंकि टू आपने अब टू अपॉन सिक्सटी आपने कर दिया ना, और दोनों को ऐड कर दिया, तो टू अपॉन सिक्सटी आप करते हो तो कितना आता है, टू अपॉन सिक्सटी करेंगे तो बच्चों ये आता है eighteen point nine plus zero point zero three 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 and all. तो मतलब ये आप पकड़ सकते हो कि नाइन्टी डिग्री के आसपास आता है, ठीक है। तो बेसिकली जो आपका डायरेक्शन, ये जो एंगल रहेगा वो कितना रहेगा, 19 डिग्री। तो वो जो बॉय है, लड़का है, वो छाता 19 डिग्री में लेके खड़ा रहेगा। ऊपर से रेन, बारिश हो रही है तो उस बारिश, और वो कौन से डायरेक्शन में रहेगा, ये ईस्ट था ना, ये वेस्ट था, तो ईस्ट के डायरेक्शन में वो छाता लेके खड़ा रहेगा। कितने डिग्री पर, 19 डिग्री पर, ठीक है। तो ये समझा बच्चों कैसे आया, तो ये निकल गया आपको कैसे निकालते पता चल गया। तो लॉग बुक में मैं सोच, सोच रहा हूँ कि मैं एक अलग से वीडियो बनाऊँ कि लॉग कैसे यूज़ करते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया, ठीक है भाई। तो चलो ये आपको सम आ गया। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ते हैं। ओके, अगला टॉपिक है बच्चों 4.5 topic, that is resolution of vectors. Okay भाई, अब ये क्या बोलता है ज़रा हम, हम भी देखते हैं। तो ये देखो, सपोज यहाँ पे दो वेक्टर है, दो वेक्टर है। लेट से मैं बोलता हूँ ये एक वेक्टर है ए, लेट से वेक्टर है ए, इसका नाम है ए स्मॉल ए बार, और ये वेक्टर है स्मॉल बी बार, ठीक है। टेक्स्ट बुक में आपके बोल्ड लेटर में लिया रहेगा, बोल्ड लेटर। तो जब बोल्ड लेटर में लेंगे तो ऊपर का बार लगाना, वेक्टर लगाना ज़रूरी नहीं है, मैंने आपको 10 बार बता चुका, वापस बता दिया, ठीक है। तो अब इसको क्या है कि इसका सिमिलर मेरे को वेक्टर रिजॉल्व करना है। तो दूसरा वेक्टर सपोज मैंने जो लिया वो सपोज ले लिया ट्वाइस या फिर थ्राइस, कुछ भी ले लो, थ्राइस ऑफ ए, मतलब इसी वेक्टर का मैंने क्या किया, मैग्नीट्यूड बढ़ा दिया। क्या किया, मैग्नीट्यूड को बढ़ा दिया, डायरेक्शन सेम ही रहे, और इस वेक्टर का भी मैग्नीट्यूड को बढ़ा दो। सो ये लेट से हम लोग फोर बी, फोर टाइम्स मैंने बढ़ा दिया। तो इसका जो रिजल्टेंट है, इसका जो रिजल्टेंट है दोनों का रिजल्टेंट कैसा आएगा, कैसे आएगा बताओ भाई, रिजल्टेंट ऐसे आएगा। सो ये आपका रिजल्टेंट वेक्टर रहेगा, लेट से capital A bar, let से कैपिटल ए बार मैंने यहाँ पे लिया, आर नहीं लिया है, ठीक है। तो जो यहाँ पे रिजल्टेंट वेक्टर आता है, रिजल्टेंट वेक्टर ए बार, वो रहता है आपका three A bar plus four B bar. तो जो आपके टेक्स्ट बुक में दिया है, जो रिजल्टेंट वेक्टर टेक्स्ट बुक में जो आपके दिया है वो कैसा दिया है कि lambda A bar plus mu B bar, ऐसा दिया है, ये वाले फॉर्म में दिया है टेक्स्ट बुक में। तो ये बेसिकली वही बोलना चाहता है कि जो लैम्बडा है वो किसी न किसी नंबर से वो मैग्नीट्यूड जो रहेगा उसका मैग्नीट्यूड बढ़ जाएगा ए बार का, और ये म्यू टाइम्स, ये लैम्बडा टाइम्स बढ़ेगा, इसको हम लैम्बडा बोलते हैं, ठीक है, लैम्बडा, और इसको म्यू बोलते हैं, ठीक है। तो ये लैम्बडा मतलब वही कोई नंबर ले लो, कोई भी रियल नंबर, और म्यू भी मतलब वही कोई भी रियल नंबर। तो मैंने यहाँ पे थ्री टाइम्स ले लिया, यहाँ पे फोर टाइम्स ले लिया। तो टेक्स्ट बुक में आपका ऐसे ऐसे लिया हुआ है, बट मैंने आपको नंबर लेके ही बता दिया, कोई भी नंबर, क्योंकि इस, यहाँ पे क्या बढ़ रहा है, मैग्नीट्यूड वाइज ही बढ़ रहा है ना, सिर्फ डायरेक्शन तो सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो ए वेक्टर है यहाँ पे, वेक्टर ए, ये जो ए वेक्टर है ये रिजॉल्व हुआ है, ठीक है। किसके टर्म में रिजॉल्व हुआ है? In terms of small vector A, in terms of small, small vector B. इसके टर्म में आपका वेक्टर ए रिजॉल्व हुआ है। Basically triangle of vector addition लग गया यहाँ पे, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर। अभी तो और भी आगे आएगा रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर। ये तो आपका ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन से रिजॉल्व हुआ है, ये आपको समझ गया। तो इसका खाली मैग्नीट्यूड यहाँ पे बढ़ गया है और इसका भी मैग्नीट्यूड बढ़ गया है, तो जो उसका रिजल्टेंट मिलेगा वही बेसिकली रिजॉल्व हुआ आएगा वेक्टर। तो ये हो गया पहला रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर। तो हम, हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं, vector A has been resolved into two vectors, that is lambda A bar, इसको मैं लैम्डा ए बार, मैंने बस खाली नंबर ले लिया क्योंकि लैम्डा आपका कोई ना कोई नंबर ही रहेगा, एंड म्यू बी बार, तो म्यू के बदले मैंने फोर ले लिया है। ये समझ में आ गया। तो ए वेक्टर रिजॉल्व हुआ इसमें और इसमें, बस मैं बार बार शायद रिपीट कर रहा हूँ, तो ये समझ में आ गया, ठीक है। अब जो आगे है आपका, ये तो, अ, सिंपल चीज़ था, ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन में आपका रिजॉल्व हुआ है ये चीज़, ये सिंपल चीज़ था। बट, बट, बट अब आगे अभी जो रिजॉल्यूशन आएगा वो थोड़ा, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड रहेगा, बट ईजी रहेगा, ज़्यादा हार्ड नहीं रहेगा, ठीक है भाई। तो ये समझ में आ गया आपको। अब, अब एक टर्म आता है आपका रिजोल्यूशन के पहले, रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर के पहले एक टर्म आता है, that is unit vector. ये क्या होता है वो देखते हैं। अब रिजोल्यूशन आपका प्लेन में होता है, थ्री डायमेंशन, प्लेन मतलब टू डायमेंशन हो गया, थ्री डायमेंशन में होता है मतलब स्पेस में हो गया, ठीक है। तो रिजोल्यूशन अलग-अलग तरीके से होता है, तो उसके लिए हमको यूनिट वेक्टर जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये कि यूनिट वेक्टर भाई क्या होता है, तो जो यूनिट वेक्टर है वो क्या होता है, देखो यूनिट वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड रहता है, मैग्नीट्यूड मतलब वैल्यू, वो हमेशा वन रहता है। कितना रहता है? वन रहता है। और यूनिट वेक्टर करता क्या है, what is does, it is used to specify direction only, it is used to specify direction only, direction only, मतलब ये सिर्फ डायरेक्शन बताने के लिए काम आता है। और आपके जो यूनिट वेक्टर्स है, यूनिट वेक्टर्स कौन-कौन से, एक्स एक्सिस की बात करूँ तो एक्स एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर जो रहेगा वो रहेगा आई कैप, जो वाई एक्सिस के अलोंग यूनिट वेक्टर रहेगा वो रहेगा जे कैप, जो जेड एक्सिस के अलोंग वेक्टर रहेगा वो रहेगा के कैप, ठीक है। यूनिट वेक्टर को हम लोग कैप से डिनोट करते हैं, इसको हम लोग कैप बोलते हैं, टोपी, ठीक है, कैप।
इसे डिनोट करते हैं। क्यों? ताकि ये जो आपका ये वेक्टर है, सपोज मैं ए वेक्टर की बात करूँ तो ये जो वेक्टर है इससे आपका काफ़ी डिफरेंस है। ये जो वेक्टर है ना, ये वाला, ये वेक्टर से कैप वाला वेक्टर अलग है, क्योंकि कैप वेक्टर आपका हमेशा यूनिट वेक्टर बताता है, मतलब वो सिर्फ डायरेक्शन बताता है, डायरेक्शन को स्पेसिफाई करता है। अगर कहीं पे भी आई कैप आ गया तो आप क्या समझ जाओगे कि वो एक्स एक्सिस की बात कर रहा है, एक्स एक्सिस के डायरेक्शन की बात कर रहा है। कहीं पर भी जे कैप आ गया तो आप क्या समझोगे कि वाई एक्सिस के डायरेक्शन की बात कर रहा है। कहीं पे भी आ गया तो ये समझ गया ना आपको। तो ये दोनों में डिफरेंस है, बेसिकली वेक्टर और यूनिट वेक्टर में डिफरेंस है, ठीक है। ये वेक्टर को हम लोग बार से दिखाते हैं और यूनिट वेक्टर को हम लोग कैप से दिखाते हैं, ठीक है, इतना समझा। तो अब देखो यूनिट वेक्टर और वेक्टर, ये यूनिट वेक्टर हो गया और वेक्टर में रिलेशन क्या है वो देखते हैं, ठीक है। मतलब उसका फॉर्मूला क्या बनता है। तो बच्चों जो इसका फॉर्मूला बनता है, क्या मैंने बोला था, हाँ, यूनिट वेक्टर और वेक्टर का फॉर्मूला। तो यूनिट वेक्टर हम लोग कैप से दिखाते हैं, वेक्टर हम लोग बार से दिखाते हैं। तो सपोज मैं अगर बात करूँ किसी भी unit vector, let's say, let's say आप, you can say, अब देखो यूनिट वेक्टर को हम लोग टेक्स्ट बुक में आपके एन से, स्मॉल एन से डिनोट किया है, मतलब यहाँ स्मॉल एन में आई जे के तीनों आ जाएँगे, ठीक है। स्मॉल एन में आई जे, एक मिनट, स्मॉल एन में आई जे के तीनों आ जाएँगे, ठीक है, स्मॉल एन से डिनोट किया है। और कोई भी वेक्टर के अगर मैं बात करूँ तो लेट से ए वेक्टर ए ही ले लेते हैं, वेक्टर ए ले लेते हैं। तो अब हम लोग इन दोनों में रिलेशन देखें, ये यूनिट वेक्टर हो गया, ये वेक्टर हो गया। तो क्या होता है कि जो भी कोई भी यूनिट वेक्टर जो होता है वो होता है वेक्टर अपॉन उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड, समझे आप, उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ये होता है रिलेशन, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज। जो यूनिट वेक्टर होता है वो होता है उस वेक्टर, अब देखो ये जो ए बार का जो डायरेक्शन है वो मुझे ये यूनिट वेक्टर ही बताएगा कि कौन से डायरेक्शन में, बट वो वेक्टर अलग होता है, ठीक है। मैंने क्या बोला, यूनिट वेक्टर और वेक्टर में अंतर फर्क करने के लिए एक कैप है और ये बार से हम लोग बताते हैं, ठीक है। तो यूनिट वेक्टर जो होता है वो वेक्टर अपॉन मैग्नीट्यूड हो गया। तो बेसिकली वेक्टर क्या होगा यहाँ से, आप क्या बोल सकते हो, vector will be unit vector, या पहले मैं मैग्नीट्यूड लगा देता हूँ, ठीक है, magnitude of vector A into unit vector, ठीक है। तो ये इसी ऊपर वाले से ही फॉर्मूले से आया, ये समझा। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो यूनिट वेक्टर होता है वो वेक्टर अपॉन मैग्नीट्यूड होता है, ये आपको याद रखना है। क्या होता है, unit vector is equal to vector upon magnitude of vector, याद रहेगा, नोट कर लेना आप, ठीक है।
तो जो यहाँ पे जो एन है वो मैंने क्या बताया, it's a unit vector, it's a unit vector, but किसके अलोंग है, it's a unit vector along A, along A bar. मतलब ये यूनिट वेक्टर मुझे ए बार का डायरेक्शन बताएगा, कौन से डायरेक्शन में, ठीक, ये समझा आपको? ओके, तो भाई मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ यार, जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। तो जब आपको समझ में आ रहा है तो ये जो नोट्स है आप खुद से भी बना सकते हो, है ना। टॉपिक आप लिखो, उसके नीचे जो भी मैं जैसा भी पढ़ा रहा हूँ, जैसा भी आपको समझ में आता है ना वैसे आप नोट्स बना सकते हो। बहुत आसान है यार नोट्स बनाना खुद से, क्योंकि आप खुद से नोट्स बनाओगे ना तो वो याद रहेगा वो चीज़ें, ठीक है, वो लॉन्ग टाइम तक याद रहेगा क्योंकि आपने उसको खुद समझा है और खुद अपने नोट्स बनाए हैं, ठीक है। तो ये समझा आपको मैं क्या बोल रहा था, ओके। तो अब हम लोग देखते हैं, आ, हम लोग प्लेन की बात करते हैं, ठीक है। अभी जो हम लोगों ने क्या पढ़ा कि अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा कि जो आपका क्या होता है वेक्टर होता है, वो होता है magnitude of vector into unit vector, यही हम लोगों ने पढ़ा है ना। मतलब unit vector is equal to vector upon magnitude, वही चीज़ हो गया। तो ये इस पे हम लोग कुछ देखते हैं प्लेन में, प्लेन, प्लेन मतलब दो एक्सिस पे, प्लेन पे देखते हैं दो एक्सिस मतलब एक हो सकता है वाई एक्सिस, दूसरा हो सकता है एक्स एक्सिस। तो एक्स एक्सिस पे आपका यूनिट वेक्टर क्या होता है बताया था ना, क्या होता है, आई कैप होता है। वाई एक्सिस पे यूनिट वेक्टर क्या होता है, जे कैप होता है, ठीक है, इतना याद रहेगा। अब चलो मैं एक वेक्टर ले लेता हूँ इन दोनों प्लेन, प्लेन आपका ये जो बोर्ड है ना ये भी एक प्लेन ही है, टू एक टू डी में है, ठीक है। प्लेन मतलब क्या होता है, टू डायमेंशनल चीज़ें होती है। प्लेन मतलब टू डायमेंशनल चीज़ें, ये हमेशा आप याद रखना है। स्पेस मतलब थ्री डायमेंशनल आता है, और स्ट्रेट लाइन मतलब आपका सिंगल डायमेंशन, वन डायमेंशनल आएगा, ये मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो प्लेन में सपोज एक वेक्टर है, मतलब सपोज ये वेक्टर ए वेक्टर है, ठीक, वेक्टर ए है। अब क्या करता हूँ मैं, इससे इसके पैरेलल ड्रॉ कर लेता हूँ, इसके इसके पैरेलल, पैरेलल ड्रॉ कर लेता हूँ, इससे इसके पैरेलल ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक, इतना समझ में आ गया। तो जहाँ तक कि मुझे पता है यहाँ पर कि जो वेक्टर होता है उसको हम लोग मैग्नीट्यूड इनटू यूनिट वेक्टर भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या, इसका मतलब क्या कि जो, अ, सपोज, अ, मैंने इसको क्या लिया, अ, देखो ये जो रिजल्टेंट है ना, तो इसको मैंने एक्स एक्सिस वाई एक्सिस लिया, बट इस वेक्टर का नाम नहीं लिया ना मैंने, तो इस वेक्टर का नाम मैं क्या ले लेता हूँ, इस वेक्टर का नाम ले लेता हूँ ए वन वेक्टर, ठीक, और इस वेक्टर का नाम ले लेता हूँ ए टू वेक्टर, क्योंकि मैंने नाम रखा ही नहीं यार, नाम लिया ही नहीं, ठीक है। तो जो रिजल्टेंट रहेगा वो क्या रहेगा, A one vector plus A two vector, ठीक है, ये आपका रिजल्टेंट रहेगा, ये समझा। तो जो भी आपका रिजल्टेंट आया यहाँ पे क्या आया, रिजल्टेंट आया आपका A one vector plus A two vector, ये रिजल्टेंट आया। ओके, इतना समझ गया, ठीक है भाई। तो अब हम लोग क्या देखते हैं कि जो ये वेक्टर है, ये भी वेक्टर है, ये भी वेक्टर है, ये सब वेक्टर है। तो हम लोग यहाँ पे ए वन देखेंगे, ए वन क्या आता है बच्चों, ठीक है। तो जो ए वन आएगा, ये जो ए वन है, ए वन आपका वेक्टर है, तो वेक्टर आपको पता है, वेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है, मैग्नीट्यूड इनटू यूनिट वेक्टर। तो जो ए वन है उसका जो मैग्नीट्यूड है वो ए एक्स रहेगा क्योंकि वो एक्स एक्सिस पर है, इनटू उसका जो यूनिट वेक्टर रहेगा वो आई कैप रहेगा बाय this formula. ये फॉर्मूला आपको मैंने बोला ना याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो जो ए वन वेक्टर है यहाँ पे, ए वन वेक्टर वो मैग्नीट्यूड इंटू यूनिट वेक्टर, तो मैग्नीट्यूड आपका ए एक्स हो गया क्योंकि वो एक्स एक्सिस पर है, और यूनिट वेक्टर आपका आई कैप रहेगा, बताया कि वो एक्स डायरेक्शन में है। और यहाँ पे ए टू वेक्टर क्या होगा, बताओ बताओ बताओ, ए वाई एक्सिस पर है ना वो, इंटू जे कैप इंटू, मतलब वही हो गया, इंटू हो गया, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे ए एक्स और ए वाई है वो क्या है यहाँ पे, वो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड वो याद रखना, ये जो ए एक्स और ए वाई है वो मैग्नीट्यूड है, magnitude along X axis, magnitude along Y axis, मतलब ये कुछ भी हो सकता है। जैसे ये पॉइंट रहे वो फाइव, फाइव है, इस पॉइंट तक एक्स मतलब फाइव आप ले सकते हो, ठीक है, ये फोर ले सकते हो, कुछ भी हो गया, ठीक है, मैग्नीट्यूड है बेसिकली। तो इतना आपको समझा। तो क्या मैं जो ए वेक्टर है, ए ऊपर वाला वेक्टर, उसको मैं ऐसा लिख सकता हूँ, तो ऐसा भी तो लिख सकता हूँ यार, A I X I plus A Y J cap, इसका मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, ये वाले इसको लेट से इक्वेशन क्या ले लूँ मैं, इसको इक्वेशन वन ही ले लेता हूँ। क्या मैं इक्वेशन वन को ऐसा लिख सकता हूँ? लिख सकता हूँ भाई, क्यों क्यों नहीं लिख सकता, क्योंकि मेरे को आपका, आपको पता चला ना A one vector A two vector ये है, ठीक है। तो इतना समझा आपको, इतना बहुत ईजी था। अब देखो, अब क्या होता है कि भाई हम लोग ए एक्स और ए वाई निकालेंगे कैसे, ठीक है। तो देखो ये जो वेक्टर है ये वाला, ये एक एंगल थीटा बना रहा है एक्स एक्सिस से, एक्स एक्सिस से एक एंगल थीटा बना रहा है, ठीक है। तो जब आपको थीटा की वैल्यू पता होगी या फिर एक वेक्टर, ये इस वेक्टर की वैल्यू पता होगी ए वेक्टर, ठीक, तो आप निकाल सकते हो। कैसे, देखो कैसे निकालते हो, देखो तो ये बेसिकली अगर ये, ये वाला जो पैरेलल आपने ड्रॉ किया ये भी आपका ए टू ही रहेगा, और ये जो आपने ड्रॉ किया ये भी आपका ए वन रहेगा, क्योंकि ये एक्स एक्सिस के पैरेलल है, ये वाई एक्सिस के, ये वाई एक्सिस के पैरेलल है, ठीक है। तो जब ये वाई टू है तो ये भी, सॉरी ये ए टू है तो ये भी ए टू, ये ए वन है तो ये भी ए वन, ठीक है। तो देखो आपका यहाँ पे मैं क्या लेता हूँ, पहले कॉस थीटा लेता हूँ। तो देखो ये थीटा है तो कॉस थीटा क्या होता है, अपोजिट नहीं, अपोजिट नहीं होता है, एडजेसेंट, एडजेसेंट क्या है यहाँ पे ए वन है, ए वन है, A one vector upon hypo, hypo क्या है ए बार, ए बार हाइपोटेन्यूज यही है ना, ए बार, ठीक है, या ए वेक्टर, वेक्टर ए आप बोलो, कुछ भी बोलो, बात एक ही है, ठीक है। तो अब क्या होता है इसमें, जो ए वन है वो आपको पता है वो क्या है आपका ए एक्स। अब मैं ना आपको यहाँ पे ए एक्स आई होता है, A X I cap upon A one A X I है, और वेक्टर ए वेक्टर ए है। लेकिन मैं अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करूँ, एक मिनट ये बराबर लिखा नहीं है, ये ए एक्स आई कैप, ठीक है। तो मैं सिर्फ अगर मैग्नीट्यूड की बात करूँ, मैं यहाँ पे क्या बात कर रहा हूँ, सिर्फ ओनली एंड मैग्नीट्यूड, क्योंकि मुझे ए एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करूँ तो ऊपर वाला आई कैप चला जाएगा, ऊपर वाला आई कैप गया, तो सिर्फ यहाँ पे ए एक्स बचेगा, क्योंकि आई कैप मुझे सिर्फ डायरेक्शन ही बताता है ना यार, वो एक्स एक्सिस पे है, तो सिर्फ यहाँ पे ए एक्स बचा। और ये जो वेक्टर है ऊपर mod of, mod of A vector हो जाता है, तो मॉड ऑफ ए वेक्टर को आप क्या लिख सकते हो, ए एक्स अपॉन ए लिख सकते हो, सिंपल ए, नॉर्मल ए, कोई भी बोल्ड लेटर में नहीं लिखना है, नॉर्मल ए, क्योंकि मैं, मैंने आपको बताया था कि जो वेक्टर ए रहेगा उसका जो मैग्नीट्यूड रहेगा उसको अपन ऐसे बताते हैं, और उसको हम लोग एक सिंपल लेटर में भी बता सकते हैं मैग्नीट्यूड। सिंपल मतलब नॉर्मल, जो बोल्ड लेटर नहीं रहेगा, ये नॉर्मल लेटर रहेगा, ठीक है। तो आपका कॉस थीटा क्या आया in terms of magnitude, A X upon A, तो यहाँ से ए एक्स क्या होएगा बताओ, A x will be A into cos theta, तो यहाँ से ए एक्स मिल गया, ए एक्स की वैल्यू मिल गई, ये जो भी ए एक्स की वैल्यू रहेगी यहाँ पे, तो ए एक्स का मैग्नीट्यूड यहाँ से मिल जाएगा। अगर आपको ए थीटा पता रहेगा, ए मतलब इसका मैग्नीट्यूड, इसका ए का मैग्नीट्यूड, और ए का मैग्नीट्यूड आप निकाल सकते हो ना, ए का मैग्नीट्यूड कैसे निकालोगे बताओ, ए का मैग्नीट्यूड यहाँ पे कैसे आएगा बताओ, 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 बताओ जल्दी बताओ। अभी मैंने बताया था under root of magnitude of A one का square plus magnitude of magnitude, uh, एक minute, magnitude of A one का स्क्वायर, मैग्नीट्यूड ऑफ ए वन का square plus magnitude of A two का स्क्वायर, ठीक है। वो आप मैग्नीट्यूड ऐसे निकाल सकते हो ये, ठीक है। तो ये आपको मालूम पड़ जाएगा, तो ए एक्स की वैल्यू भी आ जाएगी। सिमिलरली ए वाई वही आता है, ए वाई क्या आएगा, अगर आप साइन थीटा यहाँ पे लगाओगे, साइन थीटा इसके बदले कॉस थीटा के बदले साइन थीटा लगाओ, तो चलो मैं इधर ही रफ एंड टफ कर देता हूँ, रफ करके साइन थीटा ले लेता हूँ। साइन थीटा क्या होता है, अपोजिट, अपोजिट यहाँ पे ए टू बार है, opposite A two upon hypo तो ए बार ही है, ठीक है। तो ए टू यहाँ पे क्या है, ए वाई है, ए वाई जे कैप। बाद मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करूँ तो सिर्फ ए वाई आएगा और यहाँ पे भी मैग्नीट्यूड लग जाएगा, तो ये हो जाएगा A Y upon simple A, simple A मतलब वो समझ लो आप मैग्नीट्यूड है। तो ए वाई आपसे क्या आ जाएगा, sine theta into A into sine theta. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर आपको कोई भी वेक्टर बताना है, कोई भी वेक्टर स्पेसिफाई करना है, कोई भी वेक्टर स्पेसिफाई करना है एक प्लेन में, प्लेन मतलब टू डी में, कोई भी दो एक्सेस पर टू डी में, तो आपको क्या-क्या पता होना चाहिए। आपको पहली चीज़ तो या तो मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेक्टर पता होना चाहिए, ठीक है, मतलब ये, ये हो गया मैग्नीट्यूड ऑफ ए, जिसको मैं ए बार भी, ए भी बोलता हूँ, सिंपल ए, तो ये आपका मैग्नीट्यूड ऑफ ए ही है, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए है। और डायरेक्शन थीटा पता होना चाहिए, ठीक है, मैग्नीट्यूड ऑफ ए पता होना चाहिए, डायरेक्शन थीटा पता होना चाहिए, ठीक। और theta with respect to X axis है, ये भी याद रखना, ये जो थीटा है with respect to X axis है, ना कि वाई एक्सिस है, ठीक है। वाई एक्सिस से लेंगे तो ये अलग चीज, अलग टर्म हो जाएंगे। और दूसरी चीज, टू वे से हम लोग, मतलब हम लोग इस वेक्टर को स्पेसिफाई कर सकते हैं। एक तो अगर आपको ए और थीटा पता है, मतलब मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए और थीटा पता है, तो मिल जाएगा ये वेक्टर, है ना। देखो ना, आप ए एक्स की वैल्यू भी इससे निकाल लोगे और ए वाई की वैल्यू भी निकाल लोगे, या तो आपको ए एक्स और ए वाई पता होना चाहिए बस। तो ये वेक्टर ए को आप स्पेसिफाई कर सकते हो, ठीक है। वेक्टर ए को मैंने बोला, आपको पूरा वेक्टर ए स्पेसिफाई हो सकता है, ये समझे। तो ये दो वे है आपको स्पेसिफाई करने के, इस फॉर्मूले ने मेरे को प्रूव किया। तो ये भी formula is very very important, ये फॉर्मूला मैंने बॉक्स किया है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला मैंने स्टार किया है, जो स्टार किया है वो वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। ये स्टार किया ये इंपॉर्टेंट, ये स्टार किया ये इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। और जो वो मैग्नीट्यूड निकाला था वो भी इंपॉर्टेंट था, ठीक है। मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, डायरेक्शन कैसे निकालते हैं इसके पहले। चलो भाई, तो ये भी हमको मालूम पड़ गया, ओके जी। तो ये आपको ये अभी याद रखना है फिलहाल के लिए, तो मैं फ़िलहाल रफ कर रहा हूँ। तो ये जो भी मैंने आपको कराया ये आप नोट कर लो, ठीक है, वरना क्यों टेक्स्ट बुक में तो रीड कर सकते हो, बट एक बार नोट भी कर लो, आप खुद से नोट्स बना लो। देखो शायद ही मैं नोट्स प्रोवाइड कर पाऊँगा यार, क्योंकि लेक्चर्स मतलब जो वीडियोज़ है वही काफ़ी टाइम बाद आ रहा है, तो नोट्स शायद ही मैं फ़िलहाल प्रोवाइड कर पाऊँगा। इसके लिए आपको खुद से नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है बच्चों। देखो क्या होता है कि कुछ चीज़ें होती हैं जो लाइफ में सीखनी होती है, ठीक है। अब जैसे अ-, अगर मैं सब्जेक्ट की बात करूँ तो ठीक है, आपको कोई ना कोई रहना चाहिए मेंटर सिखाने वाला, है ना, क्योंकि कोई मेंटर नहीं रहेगा सिखाने वाला तो आप अगर खुद से सीखोगे वो चीज़ को तो काफ़ी टाइम लग सकता है। ऐसा नहीं मैं बोला कि आप नहीं सीख सकते, लेकिन काफ़ी टाइम में आप वो सीखोगे, ठीक है। तो इसके लिए मेंटर होना ज़रूरी है। लेकिन आप अगर आपको समझ में आ गया वो चीज़, जो भी मेंटर मतलब जो भी आपको जो भी आप सीख रहे हो, अगर वो चीज़ें समझ में आ गई है तो आप वो खुद से भी तो बना सकते हो ना यार नोट्स वगैरह, है ना, ठीक है। तो चलो आप नोट्स बना लेना, जैसा मैं आपको सिखा रहा हूँ उसके हिसाब से आप नोट्स बना लेना, समझ के, जैसा आपको समझ में आता है वैसे आप नोट्स बना लेना। तो चलो भाई, हमको आया था ए एक्स, जो आया था ए एक्स क्या आया था, A cos theta, A Y क्या आया था, ए साइन थीटा। चलो मैं दोनों का स्क्वायरिंग एंड एडिंग कर दूं, दोनों को मैं स्क्वायर करके ऐड कर देता हूँ। तो A x square plus A Y square is equals to A square cos square cos theta plus, sorry ये भी स्क्वायर होगा, A square sine theta sine square theta. तो देखो क्या होता है, हम्म, क्या होता है, तो ये जो होगा ये आपका कॉस ए स्क्वायर कॉमन आएगा, cos square theta plus sine square theta. तो बाय आइडेंटिटी ये पूरा टर्म वन हो जाता है, ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी। तो क्या आता है, A square is equal to A X square plus A Y square, A Y square ये आता है, ठीक है। तो यहाँ से वही चीज़ हो गया ना, ये मतलब बेसिकली ये मैग्नीट्यूड ही है। ये किसका मैग्नीट्यूड है, वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड है। अरे यार एक मिनट, वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड को हम लोग ये ए लेते हैं, ठीक है। तो दो की आता है, क्या आता है यहाँ पे, अंडर रूट ऑफ, देखो वही चीज़ आ गया जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था ना, स्टार्टिंग में इसके पहले मैंने बताया था, इसके पहले वाले टॉपिक पे 4.4 पे कि मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, तो वही चीज़ यहाँ पे प्रूव हो गया, ठीक है, कैसे निकालते हैं ये समझा आपको। अब इसका डायरेक्शन, डायरेक्शन ये मैग्नीट्यूड निकाला आपने, डायरेक्शन कैसे निकालोगे, टेन थीटा से। सो टेन थीटा क्या होता है आपको पता है, वो जो अब हम लोगों ने अभी बनाया था ना वो डायग्राम, ऐसा कुछ बना था ना, ये यहाँ पे थीटा था, तो टेन थीटा क्या होता है, ऑपोजिट। तो ये ऑपोजिट क्या था, ऑपोजिट ये ए टू था, है ना, ये ए टू था upon adjacent, adjacent A one है, तो ए टू आपका तो क्या आया था, ए टू, ए टू क्या आया था बताओ, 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 जल्दी बताओ। ए टू आपका ए वाई साइन थीटा है, ए वाई नहीं नहीं ए वाई क्या था, ए वाई एक्स कैप था ना, J cap, magnitude of A two, तो ए वाई जे कैप था ना ए टू, और ए वन क्या है, ए एक्स आई कैप, ठीक है, ये मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया। तो ए वाई जो आपको है, अगर मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात करूं, ए टू के मैग्नीट्यूड की बात करूं, सिर्फ मैग्नीट्यूड की, तो ये चीज़ आएगा, ठीक है, जे कैप चला जाएगा। जे कैप आपको डायरेक्शन बताता है कि वो अलॉन्ग वाई डायरेक्शन में। तो बेसिकली आपको टेन थीटा क्या आता है, ऑपोजिट, ऑपोजिट मतलब A Y upon opposite A Y हो गया, मतलब ये बेसिकली ए वाई हो गया ना, ए वाई आई कैप, आई नहीं जे कैप, और ये हो गया ए एक्स आई कैप, तो ऑपोजिट ए वाई हो गया अपॉन एडजेसेंट। सिर्फ मैं मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, आई जे के नहीं ले रहा हूँ क्योंकि मैं डायरेक्शन की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि हम लोग मैग्नीट्यूड से ही निकाल सकते हैं वो ये जो थीटा है।
इस वेक्टर का direction with respect to X axis. हम लोग अभी क्या निकाल रहे हैं, इस वेक्टर जो ए है इसका direction with respect to X axis. तो A Y upon A X हो गया, तो ए वाई आपको क्या है, साइन थीटा। हाँ, ए वाई अपॉन एक्स ले लो, क्योंकि ये, ये अगर ये चीज़ करते हो तो वापस टेन थीटा आता है, टेन थीटा आता है, ठीक है। तो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, थीटा जो यहाँ पे थीटा बनेगा वो बनेगा tan inverse A Y upon A X. तो मतलब यहाँ पे थीटा आपका ये बनता है। तो यहाँ ये तो मैंने आपको पहले भी बताया है शायद, है ना, इसके पहले वाले टॉपिक पे कि डायरेक्शन अपन कैसे निकालते हैं किसी भी वेक्टर का विद रिस्पेक्ट टू कोई ना कोई आपको लेना पड़ेगा एक्सेस। मैंने यहाँ पे एक्स एक्सिस के विद रिस्पेक्ट से लिया है ये वेक्टर का डायरेक्शन, ठीक है। तो ये आ गया आपका, ये टू डी में आया अभी, टू डी मतलब टू डायमेंशन में आया, ठीक है भाई। टू डायमेंशन में आपको समझा कैसे निकालना रहेगा, ओके। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं फॉर्मूला, और ये डायरेक्शन निकालने वाला विद रिस्पेक्ट टू, यहाँ पे विद रिस्पेक्ट टू किससे, with respect to X axis से था डायरेक्शन। किसका डायरेक्शन, इस वेक्टर का, याद रखना। किसका हम लोगों ने मैग्नीट्यूड निकाला, इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकाला, ये जो ए वेक्टर है ना इसका मैग्नीट्यूड निकाला, ठीक है। ये समझ में आ गया, ये आप नोट कर लेना। तो ये दोनों स्टार हो गया, ये तो मैंने आपको पहले भी फॉर्मूला ला के बताया हुआ है, ठीक है, ये पहले इसके पहले वाले टॉपिक में, और एक ये फॉर्मूला हो गया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, ओके जी। तो ये हम लोग ने अभी टू डी देख रहे थे, टू डायमेंशन में, अब हम लोग थ्री डी देखते हैं, ठीक है बच्चों। तो अभी मैं अगर थ्री डी में बात करूँ तो उसका हम लोग शॉर्ट में देख लेते हैं छोटा सा, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक में देखेंगे 4.6 में। तो थ्री डी में सिर्फ छोटा सा कुछ दिया हुआ है सब, ये तीन एक्सिस का। अब आपका घर का अगर कॉर्नर लेते हो, ठीक है, तो ये घर का कॉर्नर जैसे ही दिख रहा है, या रखना है घर का कोना, एक कोना, तो तीन एक्सिस रहता है ना, एक ऊपर की तरफ जाता है, फिर एक ये एक्स एक्स इस तरफ जाता है, फिर एक इस तरफ जाता है ना। तो ये घर का एक कोना पकड़ लो तो वो थ्री डी में रहता है। तो स्पेस पे सपोज एक स्पेस में कोई एक वेक्टर है, मतलब ओरिजिन से जो घर का एकदम कोना है उससे एक वेक्टर यहाँ पे ड्रॉ हुआ है, एक वेक्टर। तो इस प्लेन में तो मैं दिखा नहीं सकता, मतलब ऊपर तो लाइन में बना नहीं सकता ना हवा में, तो इसके लिए मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि सपोज एक वेक्टर ड्रॉ हुआ है एक स्पेस में, ये वेक्टर है स्पेस में, तो ये एक्स एक्सिस है, इसका जो यूनिट वेक्टर रहेगा आई कैप, ये वाई एक्सिस है, इसका जो यूनिट कैप रहेगा, यूनिट अपना वेक्टर रहेगा जे कैप, जेड एक्सिस है, इसका यूनिट वेक्टर के कैप। तो ये जो, जो हवा में जो वेक्टर है यहाँ पर, वो तीनों एक्सिस से एक एंगल पर है, मतलब इससे एक एंगल पर रहेगा, वाई एक्सिस से एक एंगल पर रहेगा। रुको मैं बता देता हूँ कुछ है क्या यार स्केल वगैरह, हाँ। हाँ, तो ये सपोज ये वेक्टर है, ए वेक्टर ऐसा है, अब प्लेन में मैंने ऐसा दिखाया है, ठीक है, ए वेक्टर ऐसा है, तो देखो वाई एक्सिस से भी एक एंगल बनाएगा यहाँ पे, है ना, जेड एक्सिस से यहाँ पे एक एंगल बनाएगा ये वेक्टर, और एक्स एक्सिस से भी एक एंगल बनाएगा, ये जो है ना ये एंगल बनाएगा, ठीक है। तो ये वेक्टर हवे में, तो यहाँ पे हवे में तो डायग्राम मैं बना नहीं सकता, इसके लिए मैं प्लेन में बनाया हूँ। तो वो जो एंगल है वो क्या क्या एंगल है, तो जो एक्स एक्सिस से जो एंगल बना रहा है वो अल्फा बना रहा है वो वेक्टर, वाई एक्सिस से जो एंगल बना रहा है वो अल्फा बीटा, बीटा बना रहा है, और जो जेड एक्सिस से एंगल बन रहा है वो वेक्टर का, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, वो ग्यामा बन रहा है, ठीक है, ग्यामा, चलो जी ग्यामा, ओके, तो ग्यामा बन रहा है। तो ये एंगल हमको मालूम पड़ गया, ओके जी, ये हमको मालूम पड़ गया भाई। अब आपको क्या करना है, तो मैं इसको, इसको अगर इससे ज्वाइन करूँ तो देखो मैं ऐसे थ्री डी में ही बताता हूँ। ये वेक्टर ए था, ठीक है, तो अगर ये वेक्टर ए था तो अगर आप वाई एक्सिस से उसको ज्वाइन करोगे जेड एक्सिस से और सॉरी एक्स एक्सिस से और जेड एक्सिस से उसको ज्वाइन करना है, ठीक है। चलो ज्वाइन करते हैं भाई, क्या आता है, let's see. तो, तो बच्चों अब क्या करता हूँ मैं इसको ज्वाइन, अब देखो मैंने रफ करके वापस ये डायग्राम बनाया, ठीक है, थोड़ा बड़ा बनाया ताकि वो डायग्राम इजीली दिख जाए आपको। तो ये वेक्टर ये था, ठीक है, तो इसको मैं यहाँ से ज्वाइन करता हूँ स्ट्रेट। अगर मैं थ्री डी में आप देखोगे ना तो स्ट्रेट ही ज्वाइन होता है। सपोज स्पेस में यहाँ पे रहेगा तो दीवार में अगर ज्वाइन करते हो ना तो स्ट्रेट लाइन ज्वाइन होता है, ठीक है। वो डायग्राम में अब दिखाता हूँ मैं आपको, ठीक है। ये डायग्राम देख लो, टेक्स्ट बुक का डायग्राम देख लो, ये कुछ ऐसे हुआ है, ये देखो ये कुछ ऐसे है, ये दिख रहा है आपको, ये वेक्टर ए है, ठीक है। तो ये पूरा क्यूब बन गया है इसमें से, ये थ्री डी में एक वेक्टर लिया, ये पूरा क्यूब बन गया है, ठीक है। तो ये पूरा ज्वाइन करने के बाद वो क्यूब या फिर क्यूबॉइड जो भी बोलो, लेट से क्यूबॉइड ही बोलते हैं, क्यूबॉइड बन गया है, ठीक है। तो वैसे ही मैं पहले ज्वाइन कर लेता हूँ, तो ये ऐसे पैरेलल दो, दो मैंने बना दिया यहाँ पे, ठीक। और मैं यहाँ से एक पैरेलल ऐसे बनाऊँगा, ठीक है, यहाँ से एक ऐसे चीज़ बनाऊँगा, ठीक भाई। ये वेक्टर एक को मैं यहाँ नहीं यहाँ पे लिख देता हूँ, और ये यहाँ पे भी जॉइंट होगा, ठीक। ओ लगता है गड़बड़ हो गया, गड़बड़ हो गया, गड़बड़ बोल रहा हूँ, ठीक है। ये हो गया यहाँ पे नीचे की तरफ, ठीक भाई, ठीक, ओ भाई, ठीक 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 ठीक, ये हो गया यहाँ पर, ठीक, ये हो गया यहाँ पर, ये पर, ये पर, ये पर, ये इसके पैरेलल, ठीक है, और इसके पैरेलल ये रहेगा, देखो लग रहा है ना भाई क्यूबॉइड। हम्म, क्या गड़बड़ हो रहा है? अरे हाँ, ये दोनों को तो मैच ही नहीं किया, ये दोनों को ज्वाइन ही नहीं किया। ये हो गया और ये हो गया इसके पैरेलल इसके। अब लग रहा है पूरा क्यूबॉइड, ठीक है। एक मिनट में आपको बता देता हूँ। अरे यार ये ठीक है, अब लग रहा है पूरा क्यूबॉइड, ठीक है। ये पूरा क्यूबॉइड दिख रहा है। ये वेक्टर ए हो गया, मतलब ये थ्री डी में है बेसिकली। मतलब अगर आप क्यूब देखोगे ना तो एक कॉर्नर से वो दूसरे, दूस, दूसरे साइड के कॉर्नर पर है वो वेक्टर। अगर आप क्यूब देखते हो, क्यूब, क्यूब पता है ना, क्यूबॉइड वगैरह, एक कॉर्नर से उस कॉर्नर से ये दूसरे कॉर्नर पर है, ये साइड के कॉर्नर पर वो वेक्टर है। तो इसमें ये यहाँ से यहाँ तक ए एक्स है, वेक्टर ए एक्स है, मतलब मैग्नीट्यूड ए एक्स है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक इस पॉइंट तक मैग्नीट्यूड ए वाई है अलोंग डायरेक्शन वाई, और यहाँ तक मैग्नीट्यूड ए जेड है अलोंग डायरेक्शन जेड एक्सिस। तो ये मैग्नीट्यूड आपको पता चल गया A X, A Y, A Z, ठीक। तो अगर, अगर आप सब में कॉस थीटा लगाओ, कॉस लगाओ, कॉस एंगल, मतलब अगर मैं कॉस अल्फा की बात करूँ, कॉस अल्फा, तो जो कॉस अल्फा होगा वो क्या होगा, cos alpha will be cos alpha वो होता है आपका एडजेसेंट अपॉन हाइपो होता है। तो एडजेसेंट आपका ये आएगा ए एक्स और हाइपोटेनियस आपका ये आएगा वेक्टर ए। ये वहाँ तक ज्वाइन नहीं, वो थ्री डी में आप देखोगे ना तो मालूम पड़ता है, ये टू डी में आपको समझ में नहीं आ रहा है। तो कॉस अल्फा अगर आप लगाते हो ये अल्फा, तो एडजेसेंट अपॉन हाइपो आता है। तो कॉस अल्फा यहाँ से क्या होता है, एडजेसेंट यहाँ पे ए एक्स है, सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ, तो सिर्फ मैग्नीट्यूड का ए, ये जो ए वेक्टर है उसका सिर्फ मैग्नीट्यूड हम लोग क्या लिखेंगे, ए लिखेंगे, ठीक है ना। मैं आपको बता चुका हूँ पहले, दस बार नहीं बताऊंगा, वापस बता देता हूँ। देखो मैग्नीट्यूड ऑफ ए बार को हम लोग ए लिखते हैं, सिंपल ए, ठीक। तो कॉस अल्फा ये हो गया। तो यहाँ से ए एक्स क्या आएगा बताओ, ए एक्स क्या आएगा, ए इंटू कॉस अल्फा। तो ये आपको याद रखना है। अब कॉस बीटा देख लोगे तो वही, वही चीज़ आना है, A Y upon magnitude of A vector. So therefore A Y यहाँ से क्या आएगा, ए वाई की वैल्यू यहाँ से क्या निकलेगी, ए यार ए वाई की वैल्यू यहाँ से क्या निकलेगी, magnitude of A into cos beta. Cos gamma आप देखोगे तो जेड एक्सिस में, तो वो A Z upon A, that is A Z की वैल्यू यहाँ पे क्या निकलेगी, ए इंटू कॉस ग्यामा। यार ग्यामा कुछ अलग ही बना दे रहा हूँ मैं, ठीक है।
तो ये ए जेड की वैल्यू नॉट ए टू की वैल्यू। तो आप ऐसे निकाल सकते हो थ्री डी में, ए एक्स की वैल्यू, ए वाई की वैल्यू, ए जेड की वैल्यू थ्री डी में, थ्री डायमेंशनल में अगर आपको निकालना है तो आपको बेसिकली अल्फा बीटा गैमा सब मालूम होना चाहिए और मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर दिस मालूम होना चाहिए। तो भाई अब देखो मैग्नीट्यूड ऑफ कैसे मालूम पड़ेगा, ये वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे आएगा वो देखते हैं। तो वो आप याद रखना, वो उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड कैसे आएगा। तो यहाँ पे जो वेक्टर है उसका मैग्नीट्यूड जो आएगा वो आएगा under root of, under root of A X square, मतलब जो भी एक्स एक्सिस का मैग्नीट्यूड रहेगा, एक्स एक्सिस, ए एक्स मैंने बताया स्टार्टिंग में बताया, A X A Y A Z, यहाँ पे सिर्फ मैग्नीट्यूड है, ठीक है, प्लस ए वाई का स्क्वायर प्लस ए जेड का स्क्वायर, ठीक। तो मैग्नीट्यूड ऑफ ये वेक्टर, इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड ऐसे मिलेगा, ये याद रहेगा, ठीक है। इसका भी डायरेक्शन की यहाँ पे बात नहीं की है तो डायरेक्शन भी अपन नेक्स्ट टाइम में निकाल लेंगे। तो देखो इसको हम लोग ना पोजीशन वेक्टर भी बोलते हैं, ये जो ए वेक्टर है उसको हम लोग क्या बोलेंगे, पोजीशन वेक्टर भी बोलते हैं, जिसको हम लोग आर बार से भी दिखाते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग ए एक्स यहाँ पे जो मैंने लिखा है उसको हम लोग कैसे ले सकते हैं, A X I cap plus A Y, A Y J cap plus A Z K cap, अरे यार के कैप, ठीक है, ऐसा भी लिख सकते हैं या फिर उसको आप ऐसा भी लिख सकते हो। पोजीशन, इसको हम लोग पोजीशन वेक्टर बोलते हैं in three D. A X के बदले आप एक्स की वैल्यू लिख दो, जो एक्स की ये जो आएगी ना एक्स की value, X I cap plus Y J cap plus Z K cap, ठीक है। मतलब बस ए एक्स की जो वैल्यू है जेड, सीधी सी बात है वो वैल्यू ही आनी है। तो इसको हम लोग पोजीशन वेक्टर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, position vector, you can also say it, ठीक है। तो ज़्यादातर हम लोग जो पोजीशन वेक्टर है वो आर बार से दिखाते हैं पोजीशन वेक्टर, और ये, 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 ये इस चीज़ को हम लोग ऐसे वैल्यू में दिखाते हैं पोजीशन वेक्टर को, ठीक है। तो दोनों सेम ही है, ये दोनों आपका सेम है, तो दोनों यहाँ पे मतलब ये पूरा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे ये भी, ये तीनों इंपॉर्टेंट है। थ्री डी में रहेगा तो मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और पोजीशन वेक्टर को पूरे फॉर्म में ऐसे लिखते हैं, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों इंपॉर्टेंट है, तो ये तीनों आप लिख लेना, अपने बुक में नोट कर लेना, ठीक है। तो चलिए बच्चों अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं 4.6 टॉपिक के साथ। तो चलिए बाय, गुड बाय।